आज हम पढ़ेंगे दोस्तों छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स के बारे में। ये भाग एक है, उसका दूसरा भाग भी बताऊंगा आपको। सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पे ताकतवर हस्तियों की। हमारे भूपेश बघेल हा का करी से जानते हो दोस्तों कि भूपेश बघेल जी हा दाऊ जी हा, हमारे दाऊ जी हा, दाऊ जी हा का है बड़े बड़े मन मनखा मतलब पीछे छोड़ दी से कामे का बोलते हैं ताकत ताकतवर हस्तियों में। तो ताकतवर हस्तियों में जो दाऊ जी है यानी भूपेश बघेल जी का स्थान कितना है, छब्बीसवां नंबर पे। पूरे भारत में उनका छब्बीसवें नंबर पे, छब्बीसवें नंबर पे पूरे भारत में उनका स्थान है। किसका? भूपेश बघेल। भूपेश बघेल छब्बीसवें नंबर का स्थान है दोस्तों, भारत में छब्बीसवें नंबर के स्थान है भूपेश बघेल जी का। अब इसमें पहला नंबर मित्रों आपको मैं बताता हूं मित्रों कि पहला नंबर के इसमें स्थान जो है आप सबको पता होगा दोस्तों कि पहला नंबर कौन है। पहले नंबर में जानते हैं अभी सबसे शक्तिशाली व्यक्ति भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। तो पहले नंबर पे नरेंद्र मोदी जी हैं। अब मोटा भाई, अब मोटा भाई को भी तो स्थान मिलना चाहिए ना, नरेंद्र मोदी के जो जिगरी दोस्त हैं, तो उनका स्थान कितना है दोस्तों? मोटा भाई यानी अमित शाह, जिसे चाणक्य के उपनाम से भी जाना जा रहा है आजकल, तो उनका स्थान कितना है? दूसरे स्थान पे। और तीसरे स्थान पर कौन है? मोहन भागवत जी। अब इसमें एक चीज़ और बता रहा हूँ, हमारे भूपेश बघेल जी है, दाऊ जी है, क्या करे से जानता है कि एक ऐसे आदमी ला पीछे छोड़ दी से जो बहुत ही चर्चित रहते, कौन? अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल का स्थान कौन सा है? सत्ताईसवें नंबर पे है। और इनका भूपेश बघेल का स्थान कौन सा है? छब्बीसवें नंबर पे। तो ठीक है, ये एग्जाम के वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब सेकंड नंबर पे आते हैं, मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ ही आपको बता रहा हूँ। मुख्य सचिव छत्तीसगढ़ में क्या हुआ दोस्तों, प्रशासनिक फेरबदल हुआ है, जिसमें मुख्य मुख्य सचिव जो थे अमिताभ कांत जैन जी, जिनको केंद्र में बुलावा आने के कारण यहाँ पर मुख्य सचिव का पद खाली हो गया था। अब इसमें कौन है? सुब्रत साहू जी की नियुक्ति की गई है। मुख्य सचिव में किसकी नियुक्ति की गई है? सुब्रत सुब्रत साहू जी, समझे। मुख्य सचिव कौन है? सुब्रत साहू जी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। और मनरेगा भी, मनरेगा तो वी I am P है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले मजदूरी दर। तो मजदूरी दर जो 2020-2021 में है, मनरेगा की मजदूरी दर कितनी है? पहले तो थी एक सौ नब्बे रुपये थी पिछले वर्ष, और अभी क्या है एक सौ तिरानवे रुपये कर दी गई है, यानी तीन रुपये की वृद्धि की गई है। समझिए 2021-2022 में एक सौ तिरानवे रुपये कर दी गई है। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा है दोस्तों। अब इसमें एक चीज़ और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ आपको कि मनरेगा में छत्तीसगढ़ राज्य में पहले रोजगार देने में प्रथम स्थान कौन से जिले का है? तो राजनांदगांव।
राजनांदगांव। प्रथम स्थान किसका है? राजनांदगांव का। <coughs> अब उसमें एक चीज और ध्यान देते हैं कि भारत का, भारत में छत्तीसगढ़ का कौन सा स्थान है? तो भारत में छत्तीसगढ़ का कौन सा पांचवा स्थान है। मनरेगा के तहत रोजगार देने में पांचवा स्थान है। एक चीज और इसमें देखते हैं दोस्तों कि कितने दिन के, के तहत रोजगार दी जाती है, इसमें कितने दिन रोजगार दी जाती है? तो सौ दिनों की, सौ दिनों का रोजगार दिया जाता है। अब मनरेगा के बारे में जो एग्जाम में बार बार जो पूछे गए हैं उसके कुछ क्वेश्चन बता देता हूं आपको दोस्तों कि मनरेगा, सबसे पहले ये मनरेगा, पहले इसका नाम क्या था? नरेगा। तो नरेगा की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? दो फरवरी दो हज़ार छह ईस्वी के आंध्र प्रदेश से की गई थी। दो फरवरी दो हज़ार छह ईस्वी के आंध्र प्रदेश से की गई थी। उसके बाद क्या हुआ था, दो अक्टूबर दो हज़ार नौ ईस्वी के इसका नाम चेंज करके इसका नाम कर दिया गया था मन मनरेगा। मनरेगा यानी क्या होता है? महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना। ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद आता हूं मैं कि ड्रोन परिचालन। छत्तीसगढ़ में ड्रोन परिचालन टोटल भारत में चौंतीस जोन जोनों का सिलेक्शन किया गया है। जोन पर ड्रोन ड्रोन परिचालन में चौंतीस जोन का सिलेक्शन किया गया, चौंतीस जोन डिवाइड किए गए हैं, जिसमें छत्तीसगढ़ के दो जिलों का नाम आया है। एक तो है उसमें टोटल कितने जिले, ये टोटल कितने जोन है? चौंतीस, जिसमें छत्तीसगढ़ में कितने का नाम आया है? दो जिलों का। कौन कौन से जिले हैं? राजनांदगांव और सेकंड बेमेतरा। राजनांदगांव और बेमेतरा, ये दो जिलों का नाम जो आया है दोस्तों वो ड्रोन परिचालन में आया है। इसके बाद और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ दोस्तों आपको मैं। अब आते हैं दोस्तों संसद रत्न अवार्ड। संसद रत्न अवार्ड से छत्तीसगढ़ की जो छाया वर्मा जी हैं, छाया वर्मा जी हैं, इनको संसद रत्न अवार्ड दिया गया है। समझिए संसद रत्न अवार्ड किन्हें दिया गया है छत्तीसगढ़ में? छाया वर्मा जी को। छाया वर्मा ये राज्यसभा सांसद है दोस्तों। एक चीज याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ में राज्यसभा की पांच सीटें हैं और लोकसभा की ग्यारह सीटें हैं। तो पांच जो सीटें हैं उसमें से एक जो राज्यसभा की पांच सीटें उसमें क्या है, राज्यसभा को उच्च सदन भी कहा जाता है, उसमें छाया वर्मा जी जो है सांसद हैं। यहाँ मैं लिख देता हूँ राज्यसभा की सांसद हैं ये, राज्यसभा सांसद। छत्तीसगढ़ में सांसदों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो छत्तीसगढ़ में सांसदों की सोलह है, समझे। अब इसमें कई दोस्त बोल रहे हैं तो ग्यारह तो होते हैं, कहाँ से सोलह आ गया? तो ग्यारह लोकसभा की सीट है और पांच राज्यसभा की सीट है, तो टोटल सांसद सोलह है। अब उसमें आता है सीजी में प्रथम वर्चुअल कोर्ट। सीजी में प्रथम वर्चुअल कोर्ट की स्थापना कहाँ की गई है दोस्तों? अभी कोविड नाइन्टीन का जो दौर चल रहा है इसको देखते हुए छत्तीसगढ़ में प्रथम वर्चुअल कोर्ट की स्थापना की गई है, वो रायपुर में की गई है। <clears throat> कहाँ की गई है? रायपुर में।
और इसमें रायपुर में की गई है। इसका उद्घाटन किसने किया है दोस्तों? तो इसका उद्घाटन किया है मेमन जी ने, पी आर मेमन। अब ये बोलेंगे पी आर मेमन कौन है? तो पी आर मेमन जो है दोस्तों वो छत्तीसगढ़ के चीफ जस्टिस है। चीफ जस्टिस यानी मुख्य न्यायाधीश। छत्तीसगढ़ के मुख्य न्यायाधीश कौन है? पी आर मेमन, मेनन। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों कि छत्तीसगढ़ के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो पी आर मेनन जी है। अब इसमें आता है दोस्तों स्वच्छ बने हैं छत्तीसगढ़। तो इसमें अभी हाल ही में ना बहुत चर्चा में रहा है दोस्तों, इसका एक सॉन्ग लॉन्च हुआ है कि स्वच्छ बने हैं छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ जो है हमेशा, अंबिकापुर जो है हमेशा छत्तीसगढ़ में स्वच्छ सिटी में भारत में बहुत सारे क्या बोलते हैं उसको अवार्ड मिले हैं दोस्तों। तो स्वच्छ बने हैं छत्तीसगढ़ करके गाना लॉन्च किया गया है और उस गाना का क्या बोलते हैं <clears throat> स्वर या उस गाने का गायक कौन है, गायन जो किया है शंकर माधवन। आप जान रहे होंगे दोस्तों बहुत फेमस गायक है बॉलीवुड के शंकर माधवन। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद आता है छत्तीसगढ़ फिल्म सिटी। हैदराबाद से यहाँ छत्तीसगढ़ के अधिकतर लोग अगर टूरिस्ट प्लेस अगर इधर जाते हैं साउथ में तो विशाखापट्टनम जाते हैं, लेकिन आंध्र प्रदेश जाते हैं। आंध्र प्रदेश में अभी हैदराबाद तेलंगाना में है दोस्तों, तो तेलंगाना में एक इसीलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि छत्तीसगढ़ की जो फिल्म सिटी है इसका निर्माण कहाँ किया गया है? रायपुर में। रायपुर में किया जा रहा है दोस्तों। जो सांस्कृतिक मंत्री हैं जो अमर जी भगत जी, वो उनके अंतर्गत क्या बोलते हैं ये फिल्म सिटी का निर्माण करवाने का दायित्व तो उन्हीं को सौंपा जा रहा है, क्योंकि वो क्या है सांस्कृतिक मंत्री हैं। तो छत्तीसगढ़ के सांस्कृतिक मंत्री कौन है? अमर जी, अमर जी भगत। अब फिल्म सिटी कहाँ रायपुर में बन रहा है दोस्तों। अब ये रायपुर में कहाँ बन रहा है? नया रायपुर में, नया रायपुर में बन रहा है। नया रायपुर में कहाँ बन रहा है दोस्तों? ये जो आप नया रायपुर में देखे हैं पुरखौती मुक्तांगना, उसी के बाजू में डेढ़ सौ एकड़ की ज़मीन पे ये फिल्म सिटी बन बन रहा है। और इसको क्या कि, किसको आधार रखा गया है, इसमें मैंने आपको अभी बताया था कि हैदराबाद की जो रामोसी रामोजी रामोजी फिल्म सिटी है, उसी के आधार पे ये बन रहा है रायपुर में। रामोजी फिल्म सिटी बहुत बड़ी फिल्म सिटी है, उसी के आधार पे बन रहा है। अब आ जाते हैं डेयरी पॉलिटेक्निक। डेली पॉलिटेक्निक कहाँ, इसकी स्थापना कहाँ की गई है दोस्तों? तो इसकी स्थापना जो है <clears throat> Ravindra Chaubey जी जो है हमारे कृषि मंत्री हैं, उनके द्वारा ये कहाँ की गई है? बेमेतरा जिला में चोर भट्टी नामक गांव में, चोर भट्टी बेमेतरा, बेमेतरा, चोरभट्टी बेमेतरा में इसकी क्या बोलते हैं स्थापना की गई है। तो अभी इसका हाल ही में उन्होंने उद्घाटन किया है। मैंने दोस्तों ये करंट अफेयर्स जो छत्तीसगढ़ के स्पेशली करंट अफेयर्स और अभी मंडल नियोजक, मंडल संयोजक, मंडी निरीक्षक का पेपर जो होने वाला है दोस्तों, उसमें ये उसके दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो सब पॉइंट है इसको मैंने बताया आपको, और अभी आगे भी मैं इसके वीडियो डालूंगा दोस्तों। तो मेरा वीडियो आपको पसंद आया दोस्तों तो मेरे चैनल Mj classes study को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों, और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और आगे भी मैं इसकी करंट अफेयर्स के भाग दो भी लाऊंगा दोस्तों। तो धन्यवाद, thank you दोस्तों।